और क्वेश्चन में हेडिंग भी लिख लेंगे अपन, है ना। 50 डेसिबल प्लस 50 डेसिबल वॉट। अरे तो कैलकुलेट करना है अब। अब मैं आपसे एक सवाल पूछूँगा, इसको बाद में कैलकुलेट करेंगे। पहला सवाल तो एक बहुत जनरल, मतलब जनरल क्वेश्चन है। मैं यहाँ पर एडिशन ही क्यों चेक कर रहा हूँ, सब्सट्रैक्शन चेक क्यों नहीं कर रहा? हम जोड़ना ही क्यों सीख रहे हैं, घटाना क्यों नहीं सीख रहे? हाँ मतलब ऐसा थोड़ी है कि मैं जो बोल रहा हूँ ये मेरी आवाज़ को छीन ले, खा जाएगा कि तू बोले जा मैं तेरी आवाज़ ही नहीं आने दूँगा। मतलब वो सब्सट्रैक्शन एडिशन नहीं, मतलब सब्सट्रैक्शन डिवीजन नहीं होगा यहाँ पर। क्या हो सकता है, ऐड हो सकते हैं। आप सारे लोग जब बात करेंगे तो sound level बढ़ेगा ही, मतलब एडिशन होगा यहाँ पर, सब्सट्रैक्शन नहीं होगा। तो अगर किसी के दिमाग में कहीं गलती से आ जाए कि सर आपने जोड़ तो सिखा दिया बाकी नहीं सिखाई, तो बाकी करनी नहीं है अपने को, ठीक है सर। अब दूसरा क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन एक फिर से एक जनरल क्वेश्चन है। लेट सपोज एक पीएच है 7 और एक पीएच है 3। चलो मुझे बताओ, अगर मैं दो सॉल्यूशन है, एक पी, एक तो वाटर हो गया और एक कोई एसिड हो गया, इन दोनों को मैंने मिला दिया, तो मुझे बताओ उस सॉल्यूशन की पीएच कितनी होगी? हाँ 10 हो गई है फिर, हाँ तो निकालो, चलो रफली कैलकुलेट करो सब लोग, रफली कैलकुलेट करके बताओ पीएच कितनी आएगी। अगर आप ये कर पाए तो ये कर दोगे। फिर अगर मैं दूध और दही को मिक्स कर दूँ तो उस सॉल्यूशन की पीएच क्या होगी? कि सर फट जाएगा दूध, अरे सॉल्यूशन तो बनेगा कोई ना कोई तो पीएच आएगी उसकी। हाँ कोई बात नहीं, जो ट्राई कर रहे हैं वो करते रहें। देखो कैसे समझना है इस क्वेश्चन को। जब भी कोई फंक्शन हो और वो किसी वेरिएबल पे डिपेंड कर रहा हो तो कभी भी हम उसको डायरेक्टली ऐड नहीं कर सकते। Let suppose z is the function of x, तो मैं z1 कोई फंक्शन है और Z2 कोई फंक्शन है। अब समझ लो इसको, जब भी कोई आ, कोई फंक्शन है, z is the function of x, तो मैं z1 plus z2 डायरेक्टली नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकता? क्योंकि सर ये x के ऊपर निर्भर कर रहा है। तो पहले मुझे क्या करना पड़ेगा, इस z1 के लिए x की वैल्यू कैलकुलेट करने की पड़ेगी और इस z2 के लिए x2 की वैल्यू कैलकुलेट करनी पड़ेगी, और फिर हम इंडिपेंडेंट पैरामीटर्स को ऐड करके और फिर से फंक्शन में रखेंगे, फिर से इस फंक्शन में रखेंगे। तो ये क्या है साहब, ये डिपेंडेंट पैरामीटर है जो x पर डिपेंड कर रहा है, और x एक इंडिपेंडेंट पैरामीटर है। आई बात समझ में? तो हम डिपेंडेंट पैरामीटर्स को कभी भी डायरेक्टली ऐड नहीं कर सकते, डायरेक्टली सब्सट्रैक्ट नहीं कर सकते, क्योंकि ये इन फैक्टर्स पे डिपेंड कर रहे हैं। तो पहले जो इंडिपेंडेंट पैरामीटर है, जो किसी पर निर्भर नहीं कर रहे, मतलब x किसी पर निर्भर नहीं कर रहा, ये तो एक वेरिएबल है, तो यहां पर इन x की वैल्यूज को पहले मुझे कैलकुलेट करना पड़ेगा, फिर इनको ऐड करना पड़ेगा, और ऐड करके और फिर इस फंक्शन में मुझे क्या करना पड़ेगा, पुट करके, और जो रिजल्ट आएगा that will be the result of z। तो अब देखते हैं साहब, अब पहले मैं इसको समझा देता हूं, फिर बाद में उसको समझेंगे, क्योंकि जितने आसानी से आप कंसेप्ट समझोगे उतना ही आपके लिए आसान हो जाएगा। अच्छा, हम पीएच को क्या लिखते हैं, negative log of H plus ion, क्योंकि जो पीएच होता है वो किसी सॉल्यूशन की H प्लस आयन की कॉन्सेंट्रेशन को डिनोट करता है, एक तरह से पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन आयंस। किसी सॉल्यूशन में कितने हाइड्रोजन आयन है उसको इनडायरेक्टली बताता है। तो जो दो सॉल्यूशन को हम ऐड करेंगे, इसमें कुछ हाइड्रोजन आयन होंगे, इसमें कुछ हाइड्रोजन आयन होंगे, तो दो सॉल्यूशन को जब हम ऐड करेंगे तो हाइड्रोजन आयन थोड़ी बदलेंगे। हाइड्रोजन आयन तो जैसे मान के चलो कि एक सॉल्यूशन में 50 हैं, दूसरे में 60 हैं, दोनों को मिक्स करेंगे तो उस सॉल्यूशन में 110 हाइड्रोजन आयन हो जाएंगे। लेकिन 110 हाइड्रोजन आयन की वजह से कितना पीएच बन के आ रहा है वो उस सॉल्यूशन का पीएच होगा। ठीक है, तो यहां पर मैंने पहले क्या करूंगा, पहले मैं 7 के लिए हाइड्रोजन आयन निकालूंगा, मान के चलो pH of A and pH of B, तो यहां से ये 7 है और जो भी आएगा H plus in solution A is equal to ten raised to power minus seven. ठीक है सर, दूसरे से कैलकुलेशन करेंगे तो यहां हो जाएगा क्या अपना H plus ion in solution B is equal to ten raised power minus three. तो अब मुझे क्या करना पड़ेगा, यहां पर मुझे H plus ion in A plus H plus ion in B, इनको ऐड करके हमें टोटल हाइड्रोजन आयन देखने हैं कि साहब ये हो रहे हैं टोटल, इतने हो गए। अब मिक्स में कितने हाइड्रोजन आयन है, ये क्वांटिटी, तो इस क्वांटिटी का अगर मैं नेगेटिव लॉग ले लूं तो वो होगा पीएच ऑफ मिक्स। आई बात समझ में? pH is a dependent parameter जो H प्लस आयन की कॉन्सेंट्रेशन पर डिपेंड करता है, तो इसलिए मुझे पहले वो सेपरेट करना पड़ेगा। पहले मुझे क्या करना पड़ेगा? वो सेपरेट करना पड़ेगा। आई बात समझ में? ठीक है, तो इसलिए मैंने वो H प्लस A और H प्लस B अलग से कैलकुलेट किए by using pH of A and pH of B। A और B के pH को यूज करके मैंने ये H प्लस A और H प्लस B कैलकुलेट कर लिया। अब इनको ऐड करके और फिर से pH के फॉर्म फंक्शन में इसको रख देंगे, तो pH is equal to minus negative log of H plus ion concentration. अब इसी कंसेप्ट को हम यहां यूज करेंगे। फंक्शन है ये, तो सर देखो ये है एक्चुअली यहां पर जो लेवल है 50 डेसिबल, ये 50 डेसिबल एक बेस पर या रेफरेंस से कैलकुलेट किया है 20 माइक्रोपास्कल से, ठीक है सर। तो पहले मुझे ये चेक करना पड़ेगा क्योंकि लेवल एलपी जो होता है 20 log base 10 P RMS upon 20 micropascal का होल स्क्वायर, सॉरी ये होता है। तो इसका मतलब जो साउंड प्रेशर लेवल है वो किस पर डिपेंड कर रहा है? पीआरएमएस पर डिपेंड कर रहा है। किस पर डिपेंड कर रहा है? पीआरएमएस पर डिपेंड कर रहा है। तो पहले मुझे 50 डेसिबल के लिए पीआरएमएस कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो चलो सब लोग 50 डेसिबल के लिए पीआरएमएस कैलकुलेट करके बताओ। यार ऐसे थोड़ी काम चले, कैलकुलेटर चला लो, इसमें पुट ही तो करना है। LP is equal to 50 और जो कैलकुलेशन आएगी वो पीआरएमएस आ जाएगा। एंटी लॉग ले लो पचास बाई बीस का, और यहां से पीआरएमएस कितना आएगा? तीन सौ सोलह पॉइंट तेईस।
माइक्रोपास्कल। ये आ रहा एंटीलॉग मेरे को दे पचास। अरे तो मैं डायरेक्ट कर तो दिया, मैंने कहा नहीं किया, मैंने एंटीलॉग किया ट्वेंटी करके फाइनल रिजल्ट लिखा है मैंने। अच्छा ट्वेंटी नहीं किया गया है तो फिर इसने वैल्यू गलत कैसे दे रखी है? अच्छा तो अगर अपन इसको बीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा? छः हज़ार पॉइंट फाइव फाइव माइक्रोपास्कल। हाँ तीन सौ सोलह पॉइंट डबल टू सेवन, तो ये तो इसकी वैल्यू है, इंटू ट्वेंटी करेंगे तो आएगा छः हज़ार तीन सौ चौबीस पॉइंट ट्रिपल फाइव। ये तो क्या हुआ, ये तो 50 डेसिबल के लिए आरएमएस वैल्यू आई है प्रेशर की। अब आरएमएस खुद एक डिपेंडेंट पैरामीटर है, ये खुद क्या है, एक फंक्शन है। तो अगर मुझे 50 प्लस 50 डेसिबल के लिए आरएमएस फाइंड आउट करना है, पीआरएमएस, ये तो केवल किसके लिए आई है, ये तो 50 डेसिबल के लिए आई है। अगर मैं कहूं यहां पर तो PRMS for 50 decibel is equal to six three two four point five five micro pascal. ठीक है, ये तो इसके लिए आई, केवल अकेले 50 के लिए आई है। अगर मुझे यही पीआरएमएस कैलकुलेट करना हो किसके लिए, 50 डेसिबल प्लस 50 डेसिबल, तो क्या मैं इसको डायरेक्टली ऐड कर सकता हूं? नहीं कर सकते। आरएमएस वैल्यूज को डायरेक्टली ऐड नहीं किया जाता, उनको पहले स्क्वायर करके और फिर अंडर रूट लिया जाता है उनका। आई बात समझ में? क्योंकि P RMS is the function of, सबसे पहले यही लिखाया था मैंने, P RMS is equal to under root of average of zero to T integrate P T का whole square into D T. तो ये खुद क्या है, एक फंक्शन है। तो ये फंक्शन कैसा है कि पहले आरएमएस वैल्यू को स्क्वायर करो और फिर अंडर रूट ले लो, पहले स्क्वायर करो और फिर अंडर रूट ले लो। तो ये आएगा साहब आपका चलो सॉल्व करके बताओ कितना आ रहा है, कितना? फोर फोर, हाँ ये आएगा eight nine four four point two six micropascal. तो ये आया साहब आरएमएस वैल्यू। तो अगर अब इस, ये हमको क्या मिल गया, हमको ये क्वांटिटी मिल गई, ऑब्जर्व्ड क्वांटिटी मिल गई किसकी, पी आरएमएस की। तो अब मैं क्या कैलकुलेट कर सकता हूं यहां से, sound level pressure calculate कर, साउंड प्रेशर लेवल कैलकुलेट कर सकता हूं। तो साउंड प्रेशर लेवल कितना होगा बताओ साहब। Now L P four fifty decibel plus fifty decibel is equal to twenty log base ten P R M S कितनी है eight nine four four point two six, square नहीं करेंगे क्योंकि ट्वेंटी पहले लगा रखा है, अपॉन ट्वेंटी। बताओ कितना आ रहा है, फिफ्टी थ्री डेसिबल।